शर्मा का विभाग से जुड़ा हुआ मामला है, विभाग का ये मामला है। विभाग में बहुत तरह के बातें आ रही है, समझे, उसमें बहुत, लेकिन हमारा विभाग से तो जुड़ा हुआ नहीं है, इसलिए मेरे इस्तीफा की मांग तो बेबुनियाद है। हम जब उनसे मांग किया तो विभाग में बहुत तरह का पहले बाद में बहुत तरह की बातें आ रही हैं, उस पर अगर उन, उनसे इस्तीफा ले गया, लिया गया है तो उस पर मुझे कुछ कहना नहीं है, लेकिन नगर विकास से क्या लेना देना है।
अच्छा, आप मुजफ्फरपुर से आते हैं, मुजफ्फरपुर में इस तरह घटना हुई है।
मुजफ्फरपुर से हम आते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि मुजफ्फरपुर का हर अच्छी बुरी खबर से की जानकारी मुझे हो, लेकिन इतनी बात ज़रूर है कि इस, इस घटना के उजागर होने से मुजफ्फरपुरवासी और हम लोग शर्मिंदित हैं, क्योंकि मुजफ्फरपुर की ये घटना बहुत ही लोगों को कष्ट दिया है। मुजफ्फरपुर के, के हम विधायक होने के नाते हम लोग शर्मिंदित आवश्यक हैं।
अच्छा, एक चीज और है, आपने नोटिस दिया था, कानूनी नोटिस दिया था और मानहानि की बात कही थी, उसके बाद भी विपक्ष आपका इस्तीफा मांग रहा है।
देखिए, विपक्ष इस्तीफा मांग रहा है तो कोर्ट में इसका फैसला होगा। मैं तो आगे इसका कार्रवाई करने जा रहा हूँ, कोर्ट में फैसला होगा। मेरी मानहानि का जहाँ तक प्रश्न है, अब कोर्ट ही डिसाइड करेगा। उसमें अगर जो मांग रहे हैं इस्तीफा, वो वहाँ अपने इसको साबित करेंगे, उनको वो साबित उनको करना है, हम तो केस करेंगे।
तो केस आप क्या मंजू वर्मा भी करेंगे, वो भी कह रही हैं?
देखिए, मंजू वर्मा अलग अथी है, हम, हम तो हम केस करेंगे विपक्ष के नेता पर, जो विपक्ष के नेता इस, इस बात को उठाए हैं मेरे बारे में, समझे ना। मंजू वर्मा तो उनका तो बोलना है कि उनसे क्यों नहीं इस्तीफा हो गया, वो इस बात को उठाई नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि जो, जो इस तरह का बयानबाजी किया है, वह अपने क्षेत्र में उनका जो, जो चार मर्डर हो गया, तो वो क्यों नहीं इस्तीफा किए, समझे?
तो आप इस्तीफा मांग रहे हैं तेजस्वी यादव का?
बिल्कुल इस्तीफा हम नहीं, पूरे अगर इस्तीफा तो उन पर एफआईआर हो, चार्जशीटेड हैं, समन जारी है, उन वो क्यों नहीं सोच रहे हैं कि हमको इस्तीफा देना चाहिए, हमारे ऊपर तो कुछ भी नहीं है और हमसे इस्तीफा मांग रहे हैं। ये तो राजनीति में जातीय द्वेषता फैला रहे हैं वो, और वो द्वेषता फैला करके अपना उसमें जो है सो अपना उल्लू सीधा करना चाहते हैं, अपना जो है सोती करना चाहते हैं। तो ये अब
नहीं, जातीय बात तो मंजू वर्मा ने भी कही थी, उनका भी ये कहना था कि हम
कोई भी, कोई भी अगर कर रहा है जातीय बात, तो ये इससे उसके क्या मतलब है, गलत गलत है। इस तरह का कांड हुआ है, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। सीबी, सीबीआई इंक्वायरी करके दूध का दूध पानी का पानी करेगा और उसमें जो, जो दोषी होंगे वो बख्शे नहीं जाएंगे।
तो ये एकदम साफ तौर पे आपका कहना कि इस्तीफा हम नहीं देंगे, चाहे विपक्ष जो भी कहता है।
क्यों हम इस्तीफा देंगे? हमारी कोई गलती नहीं है तो हम क्यों इस्तीफा देंगे? हम क्यों इस्तीफा देंगे?
ब्रजेश ठाकुर वहीं के थे, मुजफ्फरपुर से आते हैं, और जिस तरह की घटना हुई, ये क्या कहें कि ब्रजेश ठाकुर से कभी आपका मिलना जुलना या इस तरह की चीजें?
मेरा ब्रजेश ठाकुर से न कोई पॉलिटिकल था, न कोई न कोई सोशल था, न कोई उनके यहाँ मेरा जाना आना था, न कोई ये है। हाँ, वो पत्रकार थे, पत्रकार के नाते कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, कोई कार्यक्रम में रहे होंगे तो वो मैं नहीं कर सकता।
तो राजेश, एकदम साफ है कि जो नगर विकास मंत्री हैं उनका कहना है कि मैं इस्तीफा नहीं देने जा रहा हूं, और ये एक साफ तौर पे कह रहे हैं कि हम जो है विपक्ष के नेता हैं तेजस्वी यादव, उन पर कानूनी कार्रवाई करें क्योंकि हम उनको पहले से नोटिस दे चुके हैं।
जी। बिल्कुल शैलेंद्र, बहुत शुक्रिया।